Hello everyone, welcome back to my cooking blog channel. तो चलिए आई किचन के अंदर और सोचा कि ऐसा क्या बनाया जाए जो खाने में तो टेस्टी लगे ही और बनाने में आसान हो और कुछ ऐसा बने जो पहले कभी नहीं बनाया हो ताकि बच्चे देख करके सरप्राइज़ हो जाएँ। और मैंने तो आपको पहले ही बताया है कि मुझे बच्चों को सरप्राइज़ देने का थोड़ा ज़्यादा शौक़ है क्योंकि बच्चे खा करके बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि आपने सच में बहुत अच्छा बनाया है। तो यही सोचा मैंने कहा क्या ऐसा बनाया जाए, तो उसके लिए मैंने एक दिन पहले ही प्रिपरेशन कर ली थी, यानी कि कुछ चीज़ें इसमें ऐसी डलेंगी जिसके लिए आपको पहले ही तैयारी करनी पड़ेगी। तो देखिए एक दिन पहले ही मैंने क्या किया था ना कि ये जो छोटे वाले काले चने आते हैं ना, इसको भीगने के लिए रात में ही छोड़ दिया था। तो करीबन मैंने दो से तीन मुट्ठी ये चने ले लिए हैं जिनको मैंने भिगो दिया था रात में। अब क्या करेंगे ना कि ये अच्छी तरीके से भीग गए थे तो मैंने इनको उबाल लिए हैं। तो इन चनों को आपको इसी तरीके से उबालना है, मतलब इसमें आपको कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ आप खाली पानी में डाल करके और इसे अच्छी तरीके से उबाल लें कि आप हाथ से जब इसे तोड़े या मसले तो ये अच्छी तरीके से मसल जाने चाहिए। अब क्या करेंगे ना कि कुकर के अंदर मैंने सिर्फ दो आलू डाले हैं। आपके घर में किस हिसाब से लोग हैं, आप कितने लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो आलू आप उसके हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो मैं तो तीन जनों के लिए नाश्ता बना रही हूँ, तो उसके लिए मैंने क्या किया है ना कि दो आलू लिए हैं और तीन मुट्ठी मैंने जो चने भिगोए थे उन्हें उबाल लिया है। अब आलूओं को भी मैंने उबाल करके साइड में रख दिया है ठंडा होने के लिए। और क्या करेंगे ना कि कुछ और तैयारी कर लेंगे। तो एक ये मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसे मैंने बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही में मैंने तीन हरी मिर्च ली है जिसे भी बारीक बारीक कट कर लिया है। अगर घर में छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन घर में अगर बड़े लोग के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें मिर्च ज़रूर से ऐड करें। और साथ ही में कुछ फ्रेश हरी पत्तेदार धनिया ले ली थी। अब मैंने इसमें डालने के लिए ब्रेड मंगाई है। तो देखिए आपको क्या करना है कि मैंने पाँच से छः पीस ब्रेड के लिए हैं, तो इसका जो मेन हीरो है वो ब्रेड ही है। तो ब्रेड ज़रूर से आप मंगा करके और इसमें ऐड करें। तो ये ब्रेड लेकिन ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, ब्रेड अगर कोशिश करें फ्रेश मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जो फ्रेश ब्रेड होती है ना उससे ये बहुत ही अच्छा बन करके तैयार होता है। अब मैंने जार के अंदर जो उबले हुए चने हैं इन्हें भी डाल दिया है और साथ में जो ब्रेड मैंने काटी थी इसे भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है और उसके बाद मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए ग्राइंड करने के बाद ये कितना अच्छा सा बन करके तैयार हो गया है। और आपको इसके अंदर पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, आपको ये इसी तरीके से दरदरा पीस लेना है, यानी कि आप इसे पल्स मोड पर पीसेंगे ना तो ये आपको इस तरीके से मिलेगा। तो देखिए मैंने अब इसे पीस लिया है। और क्या होता है ना कि घर में जो बच्चे होते हैं या कभी गेस्ट लोग आ जाते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि मार्केट से कुछ लाने का मन नहीं होता है, तो आप घर में इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अब इसके अंदर मैं क्या करूँगी कि दो जो आलू हमने उबाले थे इसे मैं इस तरीके से ग्रेट कर लूँगी और साथ ही में मैं इसके अंदर डालूँगी एक चम्मच मैंने इसके अंदर चिली फ्लेक्स डाला है, साथ ही में एक चम्मच मैंने इसके अंदर अजवाइन डाली है और साथ ही में मैंने इसके अंदर आधा चम्मच भर करके कलौंजी डाली है और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। अगर आप गरम मसाला खाते हैं तो आप गरम मसाला ज़रूर से ऐड करें।
थोड़ा सा खट्टा खाना चाहते हैं तो आप अमचूर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसमें थोड़े कम मसाले ऐड करूँगी। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च जो हमने काटी थी इसे डाल देंगे और साथ ही में पत्तीदार धनिया डाल देंगे और इस तरीके से आपको इसे मिक्स कर लेना है। तो आप इसे चार से पाँच मिनट तक मिक्स करेंगे तो इसके बाद आपको इस तरीके से डो बन करके तैयार हो जाएगा। अब इसके साथ खाने के लिए एक सुपर टेस्टी चटनी बना लेते हैं। तो देखिए मैंने एक मुट्ठी लगभग पुदीना और धनिए के पत्ते ले लिए हैं। इसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक टमाटर मैंने काट करके डाला है। तो टमाटर को आप इसी तरीके से मोटा मोटा काट करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसके अंदर सात से आठ कलियाँ लहसुन की डाली है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर दें। और साथ ही में मैंने इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है और थोड़ा सा अचार का मसाला डाल करके और इसे इस तरीके से पीस लिया है। तो आपको इसी तरीके से इसे पीसना है, आपको ज़्यादा बिल्कुल पतला इसे नहीं करना है। आप इसका टेक्सचर इस तरीके से देख लें कि मैंने इसे कितना गाढ़ा पीसा है। अब करीबन आठ से दस मिनट हो चुके हैं रेस्ट पर रखे हुए। तो ये जो मैंने ब्रेड वाला डो रखा था ये बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स हो गया होगा, यानी कि बिल्कुल सही तरीके से जैसा हमें चाहिए था ये बिल्कुल बन करके वैसा तैयार हुआ है। अब क्या करेंगे कि हाथ में थोड़ा सा घी लगाएँगे या आप थोड़ा सा तेल लगाइए, तो उससे क्या होता है ना कि हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं। और उसके बाद आप छोटी छोटी सी लोई लेकर के और इस तरीके से इसे हथेली की मदद से दबा करके चपटा करते जाइए। तो देखिए बिल्कुल आप इसे टिकिया का नाम भी दे सकते हैं या आप इसे कटलेट भी बोल सकते हैं, आप इसे किसी नाम से भी कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन ये खाने में बहुत ही सुपर टेस्टी लगती है। और देखिए दो आलू से कितने सारे बन करके तैयार हो गए हैं। तो एक बार मैं आपसे फिर बोलूँगी कि आप ज़रूर से इसे बना करके देखें। अब क्या करेंगे कि इसे बना करके मैं रखूँगी साइड में और साथ ही में अब मैं फ्लेम के ऊपर एक पैन चढ़ाऊँगी और इसके अंदर मैंने डाला है थोड़ा सा तेल डाला है और साथ में ही इसके अंदर डाल दिए हैं तिल। तो क्या होता है ना कि तिल डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बन करके तैयार होता है और बच्चे बहुत ही खुश होते हैं कि उनको जब इस पर तिल चिपके हुए दिखाई देते हैं ना तो उनको ऐसा लगता है कि अरे वाह, आपने तो ये बहुत ही अच्छा बनाया है। और देखिए अब इसे सिकते हुए करीबन दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो आपको फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाना है। अब इसे पकते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं तो अब हम एक बार इसे पलट देते हैं। तो देखिए एक तरफ से ये सिक जाने पर इसका कितना अच्छा कलर आया है। आप कलर देख करके ही सोच सकते हैं कि ये खाने में कितना सुपर टेस्टी लगेगा। क्यों और ये हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसमें मैंने फालतू कुछ भी चीज़ ऐड नहीं करी है। इसमें जो हमने ऐड किया है जैसे चने हैं वो भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। साथ ही मैं इसके अंदर ब्रेड डाली है और उसके बाद मैंने इसके अंदर आलू ऐड किया है। आप चाहें तो इसके अंदर और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे आजकल तो मार्केट में कॉर्न मिलते हैं तो आप कॉर्न भी डाल सकते हैं, मशरूम डाल सकते हैं और भी कई बीन्स आती है मार्केट में तो आप उन्हें भी डाल सकते हैं। अब क्या करेंगे कि टिकिया हमारी बन करके तैयार हो गई है। तो मैं एक तरीके से और इसे बनाऊंगी। तो देखिए अब क्या करेंगे ना कि ब्रेड ले लेंगे और ब्रेड के बीच में इस टिकिया को रख देंगे और थोड़ा सा मैं इसके ऊपर चीज़ ग्रेट कर दूंगी, क्योंकि बच्चों को चीज़ से बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। और उसके बाद इसके ऊपर थोड़ी सी मैंने ऑरिगेनो का छिड़काव कर दिया था, तो बच्चों को ऐसा लगेगा कि अरे ये तो इसमें तो बिल्कुल पिज़्ज़ा जैसा टेस्ट आ रहा है। तो अब क्या करेंगे कि पैन तो हमारा गर्म था ही और उसके ऊपर मैंने इस तरीके से इसे बना करके डाल दिया है और आप एक से दो मिनट तक इसे इसी तरीके से हल्का सा दबाव लगा करके और इसे पकने दें और उसके बाद हम अभी क्या करेंगे कि इसे पलट लेंगे। तो ये दोनों तरफ़ से बहुत ही अच्छा सा सिकना चाहिए क्योंकि देखिए कि सिक करके इसका कलर कितना अच्छा आया है और ये जितना अच्छा सिका हुआ रहेगा ये खाने में उतना ही टेस्टी लगेगा। और इसके अंदर मैंने चीज़ ऐड किया था तो चीज़ भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है। अब मैं आपको बताती हूँ काट करके कि खाने में कितना टेस्टी लगता है। तो इस अगर आपको ऐसे पसंद हो तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, बच्चे जिस तरीके से खाना चाहें। तो देखिए ये अंदर से आपको इसमें टिकिया का भी टेस्ट आएगा और साथ में हमने जो चीज़ डाली है उस चीज़ का भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब मैंने कर देती हूँ प्लेटिंग की तैयारी क्योंकि बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं। तो एक तरीका तो ये हो गया और दूसरा तरीका ये है कि आप इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं। तो मैंने एक ही चीज़ से दो तरीके से आपको बना करके बताया, यानी कि सैंडविच भी बनाए हैं और साथ ही में टिकिया भी बनाई है। तो अब मैं तो चली इसे इंजॉय करने। Bye bye.